Bolta Hindustan पे तमाम दर्शकों का स्वागत है। देश में इस वक्त अदालतों में फैसले प्रार्थना के आधार पर हो रहे हैं, अपनी आस्था के आधार पर हो रहे हैं। जजेस की आस्था जिस धर्म में है वो उस धर्म के आइडियोलॉजी के तहत प्रार्थना करता है और फिर फैसले के नतीजे तक पहुंच जाता है। क्या इस तरह से हो रहे हैं फैसले? कोई मुश्किल फैसला आ जाए तो कानून की किताबें पलटना बंद कर दीजिए, संविधान को पढ़ना बंद कर दीजिए, पुराने फैसलों को रिकॉर्ड में लाकर उसके नजरिए से फैसले को पढ़ना बंद कर दीजिए, क्योंकि मुश्किल फैसलों में जब सीजीआई कहें कि मैंने भी भाई तीन महीने तक उस फैसले को देने से पहले ध्यान लगाया था, प्रार्थना की थी, तब नतीजे तक पहुंचा। कैसे पढ़ें इसे, किस तरह से देखें? एक सेकुलर देश में, एक धर्मनिरपेक्ष देश में जहां संविधान और कानून सर्वोपरि माना जाता है, वहां अगर इस तरह की बातें आए तो क्या कहा जाए? हमारे साथ मशहूर शायर और वैज्ञानिक गौहर रजा साहब हैं। गौहर साहब, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया।
गौहर साहब, सीजीआई अगर ये कहें कि भाई बहुत मुश्किल फैसला था, हमारे बस की बात नहीं थी, ये तो बस मैंने प्रार्थना की और नतीजे तक पहुंच गया, तो क्या वो पुरानी किताबें, वो पुराने केसेस का हवाला जो रेफरेंस देती है कोर्ट की, फला फैसले में फला वक्त में ऐसा हुआ था, इसलिए इस फैसले को हम उस फैसले से नजीर बनाकर हम ये नतीजे तक पहुंचे हैं, जो अदालतें कहती है तमाम सबूतों को मद्देनजर रखते हुए हम इस फैसले पर पहुंचे हैं, तो वहां यह ये कहा जाने लगेगा कि तमाम आस्थाओं को मद्देनजर रखते हुए अपनी प्रार्थना पर ध्यान लगाते हुए हम इस नतीजे पर पहुंचे। कहना क्या चाह रहे थे सीजीआई, जबकि उनको ये माना जाता है कि इस दौर में वो सरकार से एक तरह से पंगा ले लेते हैं, वो बहुत सख्त टिप्पणियां कर देते हैं। ऐसे सीजीआई की तरफ से अगर टिप्पणी ये आए तो इसे कैसे पढ़ा जाए?
ये सिर्फ ना बहुत गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट था चीफ जस्टिस की तरफ से, बल्कि ये आ, मुल्क की शायद बदकिस्मती है कि कोई चीफ जस्टिस इस तरह का बयान दे। मैं समझता हूं कि हमारा मुल्क की शुरुआत जब हमने की थी यहाँ डेमोक्रेसी लाने की, डेमोक्रेसी बनाने की, डेमोक्रेसी गढ़ने की और एक डेमोक्रेटिक सेक्युलर ढांचा बनाने की, तो मैं समझता हूं कि ये बयान भी उसके ऊपर एक हमला है। और ये हमले सिर्फ ऐसा नहीं है कि अदालतों में हो रहे हैं, बल्कि ये लगातार बाहर गली कूचों से लेकर के, बाबाओं से लेकर के और फिर हमारे इसरो के साइंटिस्ट तक कर रहे हैं।
उनको शायद इसमें कोई परेशानी दिखाई नहीं देती। लेकिन इस तरह की अनसाइंटिफिक बातें जिम्मेदार कुर्सी के ऊपर बैठ करके करना, मेरे ख्याल में ये इस मुल्क की अब बदकिस्मती में शुमार किया जाना चाहिए। हम नज़ीर दिया करते थे आने वाली नस्लों को कि हमारा मुल्क पहला मुल्क बना दुनिया का जिसने साइंटिफिक पॉलिसी रेजोल्यूशन पार्लियामेंट में पास किया। हम ये नज़ीर दिया करते थे कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो होगा वो इस मुल्क में आगे आने वाली नस्लों के लिए और उन्नति के लिए आधार बनेगा। हम ये नज़ीर दिया करते थे कि हमने और पड़ोसी मुल्कों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा साइंटिफिक टेम्पर क्रिएट करने की कोशिश की, इसलिए हमारी डेमोक्रेसी जो है वो इतनी स्टेबल रही। लेकिन अब ये हमले लगातार हो रहे हैं। अगर आप देखें तो जब तिरुपति मॉडल भेजा जाता है इसरो का, तो फिर हम आने वाली नस्लों को क्या मैसेज दे रहे हैं? हम ये मैसेज दे रहे हैं कि या तो हम तिरुपति में जो आस्था नहीं रखता हम उसको इसरो के अंदर नहीं आने देंगे, या फिर हम कह रहे हैं कि सबको खुली छूट है, कल को कोई आएगा तो वैष्णो देवी भेजेगा मॉडल, क्योंकि उसकी आस्था वैष्णो देवी में होगी। परसों को कोई आएगा तो शायद मक्का भेजे मॉडल, और अगर कोई और आ गया तो रोम भेजे मॉडल, या फिर हम इन लोगों को नहीं आने देंगे, हम सिर्फ उन्हीं को ही रखेंगे जो जिनकी आस्था वैष्णो देवी में होगी, जिनकी आस्था तिरुपति में होगी। हमारा एक मिनिस्टर आता है और वो कहता है कि मुझे यकीन नहीं है थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन में, और मैं नहीं समझता कि बंदर से इंसान बना, तो इसलिए पढ़ाया नहीं जाना चाहिए, और फिर वो कुछ सालों के बाद हटा दिया गया। 2014 के बाद जब सरकार बदली है तो ये हमले बढ़ते चले गए। जज का ये कहना कि आंसू से प्रजनन होता है मोर का, क्योंकि वो नेशनल बर्ड है हमारी, इस वजह से, और किसी का ये कहना कि हमारे पुराने काल में हवाई जहाज भी था जो ऊपर नीचे इधर उधर सब तरफ चल सकता था और इंटर प्लानिटरी सफर कर सकता था, हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी थी। एक चीफ मिनिस्टर का ये कहना कि आ, हमारे देश में इंटरनेट था और इंटरनेट था तो सैटेलाइट था और सैटेलाइट था तो जाहिर है कि रॉकेट रहे होंगे और रॉकेट थे तो एटम बम भी था वगैरह।
मैं समझता हूं कि ये साइंटिफिक टेम्पर के ऊपर लगातार हमले हैं और इससे ज्यादा बुरा कुछ नहीं हो सकता कि चीफ जस्टिस हमारे देश का ये कहे कि फैसले के लिए ध्यान लगाना जरूरी था और अपनी आस्था के हिसाब से भगवान जरूर मदद करता है फैसला लाने में। भगवान से प्रार्थना करने वाले, अल्लाह मियां से प्रार्थना करने वाले, जीसस क्राइस्ट से प्रार्थना करने वाले, ये जिम्मेदारी उनको नहीं दी गई थी। उनकी जिम्मेदारी कॉन्स्टिट्यूशनल थी। उनकी जिम्मेदारी ये थी कि वो constitution को अच्छी तरह से पढ़ें और देश के में उस constitution के हिसाब से देश चलाया जाए, इस पर नजर रखें। वो किताब सर्वप्रिय किताब उनके लिए कम से कम। जिन लोग, जो लोग नहीं मानते, आरएसएस वाले बहुत जमाने तक नहीं मानते रहे, constitution एक्सेप्ट नहीं किया, उनके लिए ठीक है, वो कुछ भी आस्था रखें। लेकिन ये कि कोर्ट को या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को या साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस को ये संविधान हमारा ये जिम्मेदारी हरगिज भी नहीं देता कि वो अपनी आस्था के हिसाब से फैसले लें। ये जिम्मेदारी औरों के पास है, ये जिम्मेदारी धार्मिक नेताओं के पास है। तो इसलिए मैं समझता हूं कि ये बहुत बदकिस्मती की बात है कि इस किस्म का बयान आया है। मेरा ये भी कहना है कि जब इससे एक कदम आगे बढ़ते हैं तब फिर हम एक शहरी और दूसरे शहरी में फर्क करना शुरू कर देते हैं। ये जो पॉलिटिकल मजहब आए हैं, और मैं समझता हूं कि ये सब पॉलिटिशियंस हैं, इनका कोई लेना देना मजहब के साथ नहीं। हमने पाकिस्तान में देखा और अब हम हिंदुस्तान में देख रहे हैं। बांग्लादेश में उसकी झलक हमें दिखाई दे रही है, हमको उसकी झलक श्रीलंका में दिखाई दी, हमको नेपाल में दिखाई दी, हमको म्यांमार में दिखाई दी। इनका कोई लेना देना आस्था और मजहब के साथ नहीं, ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं। और जो स्टेटमेंट दिया है चीफ जस्टिस ने, मैं उसको भी एक राजनीतिक स्टेटमेंट ही मानता हूं, धार्मिक स्टेटमेंट तो हरगिज भी नहीं, क्योंकि धर्म आस्था अगर उनकी है, जिस पे मुझे कोई एतराज नहीं, मेरी कोई धर्म आस्था और नहीं, किसी में विश्वास नहीं, मैं किसी भी किताब को होली बुक नहीं मानता।
तो फिर वो अपने घर में रखें। हमारा constitution ये कहता है कि धर्म आपकी अपनी आस्था का सवाल है, उसको अपने पास रखें। जब आप किसी जिम्मेदार कुर्सी के ऊपर बैठे हैं, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो चीफ जस्टिस हो, चाहे वो इलेक्शन कमिश्नर हो या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हो, आस्था के बलबूते के ऊपर ये कुर्सियाँ उनको नहीं मिली और न मिलनी चाहिए। हमारा constitution कहता है कि जिस दिन आप constitution के ऊपर हाथ रख के कसम खाते हैं, उस दिन से वो किताब आपके लिए ऐसी किताब होती है जिससे देश चलाया जाता है, जिससे आप इस मुल्क के अवाम को देखते हैं, इस मुल्क के एक शहरी को देखते हैं। और आपकी ये ज़िम्मेदारी बन जाती है कि हर शहरी को न सिर्फ ये कि बराबर की नज़र देखें, बल्कि उसकी सुरक्षा आपकी ज़िम्मेदारी बन जाती है। जब आप इस तरह का बयान देते हैं तो फिर आप हट रहे होते हैं अपनी जिम्मेदारियों से। मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ इस बात को लेकर के कि अगर ये देश आस्था के ऊपर चलाने की कोशिश की जाएगी तो आगे आने वाली नस्लें माफ नहीं करेंगी। आगे आने वाली नस्लें आपसे पूछेंगी ये सवाल कि जब इस देश को आस्था के पे चलाने की कोशिश की जा रही थी तो आपने अपनी आवाज क्यों नहीं उठाई, क्यों नहीं बोले। जरूरत इस बात की है कि हम सबको रिएक्ट करना चाहिए, हम सबको अंग्रेजी में कहूँ तो शार्पली रिएक्ट करना चाहिए, अपना प्रतिरोध बहुत कड़े लफ्जों में जताना चाहिए, क्योंकि आज ये बाबाओं के कुटियाओं से निकल करके, पंडितों मौलवियों के डिस्कशन से निकल करके टेलीविजन से बाहर आज Supreme Court तक पहुँच गया मामला। हमें इसका ख्याल रखना चाहिए कि इस वक्त अगर खामोश हैं तो आगे आने वाले वक्त मुश्किल होंगे।
गौर साहब, ये, ये जब बयान आया तो एक सवाल ये उठने लगा कि जो babrimasjid राम जन्मभूमि मामले का जो फैसला आया, क्या वो सही में सबूतों के आधार पर हुआ था या सिर्फ आस्था उस पर थोप दी गई? सिर्फ आस्था को सामने रखकर उस फैसले को दे दिया गया और एक तबके को ये कहा गया कि आपको ये मानना पड़ेगा क्योंकि ये Supreme Court का फैसला है, देश की सर्वोच्च अदालत का फैसला है। और जब सीजीआई ये कहें कि मैंने अपनी आस्था से पूछा कि फैसला क्या देना चाहिए, तो मेरी आस्था ने बताया और रास्ता दिखाया और वो फैसला आ गया, तो ये सबूत कहाँ थे फिर उस केस के? फिर उस केस के जजमेंट पर लोग ये पूछने लगेंगे कि क्या इस देश के भीतर एक सबसे बड़ा फैसला एक सबसे बड़ी अदालत से बिना सबूतों को देखे हुए दे दिया गया, तो एक तबका तो इस देश में अपने आप को ठगा हुआ महसूस करने लगेगा।
सवाल एक तबके का नहीं है।
जी।
आ, पहले तो मैं आपको थोड़ा सा करेक्शन कर दूं कि एक तबका अपने को करने लगेगा। हर वो शख्स, हर वो शहरी इस मुल्क का जो सेक्युलरिज्म में यकीन रखता है, जो इंसानी बराबरी में यकीन रखता है, जो इस बात में यकीन रखता है कि constitution के आधार के ऊपर इस देश को चलाया जाना चाहिए, वो ठगा हुआ महसूस करेगा। और मैं ये समझता हूं कि मेरा कोई लेना देना आ, कानून आ, की किताबों से उस तरह से नहीं है, वो मेरा एरिया नहीं है। लेकिन एक शहरी के नाते मैं ये ज़रूर कह सकता हूं कि जाहिर है कि आपने उंगलियां उठाने के लिए दरवाज़ा खोल दिया। पहले ही लोग उंगली उठा रहे थे और बहुत लोगों का ये ख्याल था कि ये फैसला जो है वो बहुत गलत फैसला आया है, ये क्रिमिनल्स को छूट दे दी गई पूरी तरह से, कोई भी ढांचा गिराने के लिए, कोई भी इमारत गिराने की इस मुल्क में, और उन क्रिमिनल्स को जिन्होंने ये किया था, जिसका बार बार जिक्र उस उस फैसले में आता है, उनको पूरी तरह से बरी कर दिया गया। यानी आज भी जो एल के आडवाणी साहब हैं, उनके ऊपर कोई उंगली नहीं उठाई, आखिरकार उन्हें बरी कर दिया गया और उनके साथ जितने लोग उनके नाम थे उनको बरी कर दिया गया। तो उंगलियां तो पहले ही उठ रही थी, लेकिन अब दरवाजा चीफ जस्टिस ने एक बड़ा खोल दिया है इस तरफ उंगली उठाने के लिए कि साहब ये फैसला जो है वो आस्था के बलबूते के ऊपर आया है, संविधान के बल।
ठीक। ठीक ठीक। गौहर साहब, जब सीजेआई ये बात कहें और जाहिर सी बात है इस बात को सभी मानते हैं और आपने भी जिस बात को कोट किया कि आस्था आपका निजी मामला हो सकता है, आप क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप अपने घर के दरवाजे में कीजिए या जो आपकी मजहब की इमारतें हैं, जो प्रार्थना स्थल है, वहां जाके कीजिए, वहां जस्टिफाई कीजिए तमाम चीजों को, उसको जनरलाइज मत कीजिए। कोई आप आपकी आस्था में विश्वास नहीं करता तो आपसे ये, आप उसे फोर्स नहीं कर सकते कि आपको ये मानना पड़ेगा, ये मेरी आस्था सर्वोपरि है, ये मेरी आस्था ही सबसे अच्छी है, आप ये कह नहीं सकते। लेकिन इस देश के दो पहाड़ी राज्य, ठंडा मौसम रहता है लेकिन वहां पर तपिश मजहबी उन्माद की बहुत ज्यादा। हिमाचल का मामला आपके सामने, अभी उत्तराखंड के चमोली में बाकायदा ऐलान कर दिया गया कि चमोली के इलाके को मुसलमान छोड़ के चले जाएं और एक डेट दे दी गई कि पूरी तरह से बहिष्कार है। उसके बाद उत्तराखंड और हिमाचल के जो मुस्लिम व्यापारी हैं जिनके पास दुकानें हैं, उनसे दुकानें खाली करवाई जा रही हैं। ये तमाम चीजें, यानी कि संविधान को रौंदा जा रहा है दोनों स्टेट्स में और वहां की सरकारें खामोश हैं। बावजूद इसके इस देश के court, supreme court suo motu इन तमाम चीजों को क्या ले नहीं सकती, देख नहीं पा रही है?
अगर सीजेआई अपने धर्म की, अपनी आस्था को इस, इस तरह से जनरलाइज कर देंगे, तब लोगों को वजह मिलती है ये कहने की कि देखिए हमारा धर्म या हमारी आस्था सर्वोपरि है, इस देश की अदालतों के फैसले हमारी आस्था के बुनियाद पे हो रहे हैं, तो फिर ये इलाके अगर हम खाली करवा रहे हैं अपनी आस्था के बुनियाद पे तो कुछ गलत नहीं। वहां कोई रोक टोक नहीं कर पाता कोर्ट, ना वहां पर संविधान के तहत शपथ लेने वाली सरकारें कोई कदम उठा पाती हैं। वो लोग जो मोहब्बत की दुकान खोलने का दावा करते हैं वो भी खामोश हो जाते हैं वहां पर।
देखिए, मैं समझता हूं कि अगर हम पाकिस्तान के ऊपर एक नजर डालें तो जो माइनॉरिटीज के साथ वहां शुरुआत में हुआ उसमें हिंदुओं को दुश्मन दिखाया गया, लेकिन मामला वहां नहीं रुका, मामला उससे आगे बढ़ा और फिर महाजिर दुश्मन हो गए, और फिर उसके बाद शिया दुश्मन हो गए, और फिर उसके बाद बरेलवी दुश्मन हो गए। तो ये सिलसिला अगर किसी मुल्क में शुरुआत हो जाती है तो उसको रोकना बड़ा मुश्किल काम होता है, वो आसान नहीं होता है। जो मुल्क का सबसे ज्यादा गुंडा और हिंसक तबका होता है उसको हम पूरी तरह से धर्म के पर्दे में लपेट करके न सिर्फ ये कि छूट दे रहे होते हैं बल्कि इज्जत भी दे रहे होते हैं, और उन कामों के लिए इज्जत दे रहे होते हैं जो क्रिमिनल एक्ट हैं। अभी हमको आपने ये जो लिस्ट सुनाई, वहां पे हमको सिर्फ ये दिखाई दे रहा है कि मुसलमानों के ऊपर हमले हो रहे हैं। मुसलमानों के ऊपर हमले होते हुए तो बहुत जमाने से देख रहे हैं, साथ ही क्रिश्चियंस के ऊपर हमले होते हुए हमने देखे हैं जो बढ़े हैं 2014 के बाद, और एक तरह का मजा आने लगा है लोगों को इस बात में कि हम क्रिश्चियंस को और मुसलमानों को तकलीफ दे के, उनको गालियां दे करके, अगर हम गालियां लिख सकते हैं तो गालियों से लेकर के उनके घर गिराने दे तक में मजा आने लगा है, और उसे एक इज्जत की नजर से देखा जाता है कि साहब फौरन बदला ले लिया, यानी constitution को अलग रख दिया गया, फौरन बदला ले लिया गया। ये मुल्क अब फौरन बदले की मोड में घुसा। लेकिन मध्य प्रदेश में एक बड़ी चौंकाने वाली हरकत हुई है। वहां तो मंदिर था, मंदिर के लोगों ने बाहर निकल कर एतराज किया था कि डीजे मत बजाओ, और आपस में चाकू चले, और उसके बाद अब एक घर गिराया जा रहा है जो वीडियो सर्कुलेट हो रहा है। तो बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी। यानी मेरी आस्था हो सकता है कि राम रहीम में हो और आपकी आस्था किसी और बाबा में हो, तो फिर क्या वहां भी बुलडोजर चलेंगे? वहां भी फैसले बुलडोजर से लिए जाएंगे? वहां भी फैसला आस्था के बेसिस के ऊपर होगा कि कौन सा बाबा सही और कौन सा बाबा गलत है, कौन सा बलात्कारी सही और कौन सा बलात्कारी गलत है। ये क्या हम इस देश में इस तरह से समाज को चलाने की कोशिश करेंगे? मुझे इस, इस, अ, अ, बयान में, अ, साइंटिफिक टेम्पर के ऊपर बहुत बड़ा हमला दिखाई देता है।
गौर साहब, जिस तरह से ये एक मामला कर्नाटक का, अदालतों का जिक्र आया तो कर्नाटक हाई कोर्ट के एक जज ने एक, एक फैसला, एक पिट, अ, मामला गया जिसमें उन्होंने कहा कि मस्जिद के भीतर अगर जाकर आप जय श्री राम के नारे बुलंद करते हैं तो इसमें किसी के धर्म की भावनाएं, धार्मिक भावनाएं आहत नहीं हो सकती, लिहाजा एक मामले को खारिज कर दिया गया कोर्ट के जरिए। अदालतों के भीतर जिस तरह के फैसले हो रहे हैं, और खासतौर पर ये तो सीजेआई का मामला, निचली अदालतों में जो कुछ हो रहा है, अलग-अलग स्टेट की हाई कोर्ट्स में जो कुछ हो रहा है, वो अगर हम पढ़ें तो समझ में आता है कि वहां पर पर्सनल ओपिनियन ज्यादा हावी होता जा रहा है, और पर्सनल ओपिनियन में भी कोई लॉजिकल चीजें नहीं है। अगर आप इस तरह के फैसले देकर याचिकाएं खारिज करेंगे तो फिर अगली बार, इस बार एक शख्स जाकर कर रहा है, अगली बार एक भीड़ जाकर करेगी। और हालात ये हो रहे हैं कि एक मजहब की कोई जुलूस निकल रहा है तो दूसरे मजहब की इमारतों को तिरपाल से ढका जा रहा है। आप इस देश में, सेकुलर देश में, वो देश जहां की, जहां बंटवारे के वक्त जामा मस्जिद की सीढ़ियों से मौलाना अबुल कलाम आजाद ने जो स्पीच दी, वो स्पीच ये बताती है कि हम, अ, हमारे जो पुरखे थे उन्होंने इस बात का अंदेशा जताया था कि अगर तुम पाकिस्तान जाओगे तो ये ये हालात तुम्हारे सामने हो सकते हैं, लिहाजा हिंदुस्तान के साथ बने रहो। तो आज की नस्लें सवाल करती हैं जब उस स्पीच को सुनती हैं कि आपने तो कहा था कि पाकिस्तान में ऐसा होगा, अब यहां जो हो रहा है उसकी जिम्मेदारी कौन ले? तो ये जो जिम्मेदारी थी constitution के जरिए आने वाली सरकारों पर, जजेस पर, जो सरकारों पर भी नजर रखती थी और सरकार के गलत फैसलों को आइडेंटिफाई करके उस पर रोक लगाती थी, अगर ये घालमेल होने लगे और सिर्फ कहीं पर Rajyasabha की सीट के लिए, कहीं राज्यपाल बनने के लिए अगर ये तमाम चीजें होने लगे, तो हम उसी रास्ते पर फिर चल पड़े हैं पिछहत्तर साल के बाद, जहां से पाकिस्तान अब लौटना शुरू हुआ है।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, पाकिस्तान कितना लौटा कितना नहीं लौटा, लेकिन ज़ाहिर है कि ज़ख्मी बहुत हो गया पाकिस्तान इस रास्ते पर चल करके, और वो ज़ख्मों से चूर है। हम अपने यहाँ वही रास्ता चुनेंगे तो मंजिल भी वही होगी, यानी ये मुल्क भी ज़ख्मों से चूर हो जाएगा। अभी सिर्फ हमको ये नॉर्दर्न इंडिया में ज़्यादा दिखाई दे रहा है, हालांकि आपने जिक्र किया अभी कर्नाटका के फैसले का, वहाँ के हाई कोर्ट के फैसले का। ये बहुत गैर जिम्मेदाराना फैसले हो रहे हैं और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये हिम्मतें इतनी बढ़ गई हैं constitution को रौंदने की कि अब कुछ भी कह लो कोई एतराज शायद नहीं करेगा, ये यकीन है जजेस को भी और जैसा मैंने कहा मिनिस्टर्स को भी। और ये पॉलिटिकल बात, ये राजनीति है। इसके हम, मैं बार बार दोहरा रहा हूं कि पाकिस्तान को ले लें तो आप कहिएगा कि भाई वो मुसलमानों तो ऐसे ही होते हैं, लेकिन हमको म्यांमार को तो नहीं भूलना चाहिए ना, हमको श्रीलंका को तो नहीं भूलना चाहिए ना, वहां तो मुसलमान नहीं है। सवाल राजनीति का है। जब राजनीति इस तरह की करवट लेने लगती है किसी मुल्क के अंदर और एक नेक्सस क्रिएट होता हुआ हमें जो दिखाई दे रहा है बाबाओं के, राजनेताओं के और कॉरपोरेट सेक्टर के बीच में, तब फिर आस्था के सवाल उठने होते हैं। अब उसमें जज बाबाओं के पैर छूने जाते हैं, उसमें बड़े सरकारी अफसर पैर छूने जाते हैं, उसमें मंत्री और प्रधानमंत्री को हमने देखा ही है कि किस तरह आसाराम बापू के वो पैर छू रहे हैं। तो एक पूरे मुल्क में एंटी साइंटिफिक, एंटी सेक्युलरिज्म माहौल पैदा होता है और उसका सबसे बड़ा फायदा जो है वो सबसे रिएक्शनरी फोर्सेस होते हैं जो उनको होता है, और वो मेजॉरिटी के रिएक्शनरी फोर्सेस को होता है, जो हमें आरएसएस को फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। सत्तर साल में जितना कांग्रेस ने या किसी भी और पार्टी ने पैसा इकट्ठा करके अपने अपने ऑफिसेज नहीं बनाए, उतने इन्होंने दस साल में कर लिए। तो एक तरफ हमको दिखाई दे रहा है कि टोटल करप्शन है, दूसरी तरफ ये अनहोली अलायंस है जो अब हर ढांचे के अंदर पेनिट्रेट करता चला जा रहा है। यानी हम समझते थे कि शायद Supreme Court उससे बरी है, पर हमारी आंखें चीफ जस्टिस ने खोल दी। ये कह करके कि उन्होंने ध्यान लगाया तो भगवान ने रास्ता सुझाया। अगर वो ये कहते कि मैंने संविधान को बार-बार पढ़ा और तीन महीने तक मैं लगातार पढ़ता रहा और वहां से हल मिला मुझको, तो मेरे ख्याल में एक अलग मैसेज जाता पूरे मुल्क को। अगर वो ये कहते कि मैंने सब कुछ खंगाला और सबूतों के आधार के ऊपर ये फैसला लिया गया, गलत फैसला हो सकता है, उसमें कोई बुराई नहीं है, वो सही कर सकता है मुल्क गलत फैसले को, लेकिन अनसाइंटिफिक एटीट्यूड को सही नहीं किया जा सकता आसानी से, अगर वो Supreme Court तक पहुंच जाता है।
जी।
और जाहिर है कि लोगों की अपने नागरिक और बराबर के नागरिक होने में जो आस्था है उसको ठेस लगे और उसको ठेस लगी है।
जी।
और हमें ये ख्याल रखना चाहिए कि लगातार उसको ठेस पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। और ये जो पॉलिटिकल नया पॉलिटिकल रिलीजन आया है हमारे मुल्क में, उस पॉलिटिकल रिलीजन में ठेस लगाने को एक गर्व की नजर से देखा जा रहा है।
बहुत शुक्रिया गौहर साहब, Bolta Hindustan को वक्त देने के लिए, इस महत्वपूर्ण मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया आपका मुझे बुलाने के लिए।